आपका हमारे इस चैनल सुपर बाइट के टेक बाइट में स्वागत है आइफोन लवस के लिए नई खुशकबरी आइफोन एट का इंतजार खतम आइफोन एट लाँच्ट आइफोन एट एट प्लस के फीचर्स है आइफोन एट की जो स्क्रीन है वो 4.7 इंच है और एट प्लस की 5.5 इंच और दोनों में ही रिटीना HD डिस्प्ले है और यह 3 कलर्स में अवैलेबल है सिल्वर, सिल्वर ग्रे और गोल्ड और इनका कैमरा है 12MP जो इनकी टच स्क्रीन है वो टच आइडी के थू है अभी इसमें फेस आइडी वाला फीचर लाँच नहीं हुआ है यह केवल X में होगा A11 Bionic Chip है जो के Main Processor है जो आपको iPhone X में भी मिलेगा Wireless Charging है सारे ही तीनों फोनों में 8, 8 Plus और X में और 8 और 8 Plus अवैलेबल है 64 GB और 256 GB में मेम्री स्पेस में 3D touch screen है और water and dust resistant है लाइफोन 7 series और iPhone 8 camera में 12 MP MP है बट 8 Plus camera में wide-angle telephoto camera with optical zoom है Front camera दोनों में same है और iPhone 8 battery is similar to iPhone 7 and 8 Plus battery is similar to iPhone 7 Plus अब आपको बताते हैं iPhone X के features जो की जल्दी ही introduced होने वाला है उसकी screen size 5.8 inch है as compared to 5.5 inch in the previous models और OLED screen है Super Retina HD display है 12 MP wide angle है telephoto camera है और face ID है इसमें ये एक नया feature है कि open your phone with a glance आप अपने phone को ने face के सामने रखे और आपका phone on हो जाएगा अगर आपके features change होते हैं तो भी इसमें adaptive learning features है यानि आपका phone आपका ही रहेगा चाहिए आपकी शगल कितने ही बदले A11 chip है same as iPhone 8 and 8 Plus और available है 64 GB of 256 GB जैसे की 8 और 8 Plus थे और ये के वल दो colors में मिलेगा silver and space gray HDR display है जो कि अभी तक किसी भी previous models में नहीं था यानि कि ये new feature है Weight इसका light है 8 Plus से भी 174 grams है Dust of water resistant है Dual optical image stabilization है Front camera अब आपका 3D images भी ले सकता है यानि कि it is better than the previous models Any emoji this is a new feature Emoji animate हो सकती है यानि कि आप अपने expression से नई emojis बना सकते हो Battery to us more than the previous iPhone 7 है यानि कि किसी भी iPhone से बहतर है और charging pad आपको 2018 में ही available होगा अब तक आपको इसका इंतजार करना पड़ेगा और USB charging port से ही आपको अपना phone चार्ज करना पड़ेगा सारे models में USB charging port अभी भी available है तो ये थे features जो distinguish कर रहे थे 8, 8 Plus और Model X को और अब आप जल्दी से ऐसे collect करना शुरू कर दीजे है क्योंकि जैसी ये market में आए ये आपकी pocket में होना चाहिए और इससे जादा आप क्या चाह सकते हैं क्योंकि आप iPhone lover है इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और आप हमारी चानल को subscribe कीजिए और यहाँ पर आपको नई से नई news available होगी जल्दी ही मिलते हैं दूसरे वीडियो के साथ बाबाई